वेल बच्चों, आप में से मैक्सिमम बच्चों का यही डिमांड आ रहा था कि सर AIIMS Paramedical के ऊपर ना कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे दीजिए ए टू जेड तक। अब 24 के अंदर AIIMS Paramedical में कौन कौन से कोर्स ऑफर किए जाने वाले हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा, सारी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। ये वीडियो थोड़ा सा लेंदी होगा, इसके लिए आप लोग 1.5x की स्पीड पर लगा लेना और इसको एंड तक जरूर से देखिएगा। देखिए इस वीडियो में हम लोग क्या क्या कवर करने वाले हैं मैं आपको पहले बता देता हूं जी। सबसे पहली बात कि कौन कौन से कोर्सेज आपके AIIMS Paramedical एग्जाम के अंडर आएगा, फिर एग्जाम में बैठने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और एग्जाम जो है AIIMS Paramedical का उसका सिलेबस क्या होगा जी, उसका मोड ऑफ एग्जामिनेशन और फीस कितना रहने वाला है और जो है फॉर्म कब निकलता है, ठीक है। और सिर्फ यही नहीं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी मैं आपको दिखाऊंगा जो कि पैरामेडिकल के एम्स एग्जाम में पूछे गए हैं, और जितने भी ऑल ओवर दी एम्स में कितने कुल सीट्स आपके पास अवेलेबल है सारे एम्स में पैरामेडिकल के लिए कौन कौन से कोर्सेज के अंदर, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे जी। फिर ड्यूरेशन ऑफ कोर्स, हर एक कोर्स का ड्यूरेशन कितना है, कितने साल का हर एक कोर्स होता है जी। फिर कॉलेज का फीस कितना होगा भाई, देखो फ्री में तो पढ़ाएंगे नहीं, भले सरकारी कॉलेज भी है तो, लेकिन 100-200 रुपए का ही कुछ फीस रहता है, ज्यादा फीस नहीं रहता है। तो सारे एम्स का फीस भी आपको बताया जाएगा। और बाद में सबसे इंपॉर्टेंट है कि स्टाइपेंड और इंटर्नशिप सैलरी। अब मैं ये जो है ना गूगल से मैं कोई भी चीज नहीं करके आ रहा हूं कि गूगल पे लिखा हुआ है ये यूट्यूब में बोला, बिल्कुल नहीं। ये AIIMS Paramedical का इंफॉर्मेशन वाउचर से ना हमने प्रॉपरली निकाला हुआ है जी। ये वाउचर का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा, आप लोग जाके इसे गो थ्रू कर सकते हैं जी। सबसे पहला ये सवाल आ रहा है कि सर कौन कौन से कोर्सेज ऑफर की जाती हैं, तो अलग अलग एम्स में ना अलग अलग कोर्सेज ऑफर की जाती हैं जी। अब थोड़ा ध्यान से ना यहाँ पे सुनना है आपको, मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ यहाँ पे हर एक चीज। अगर हम बात करेंगे सबसे पहले एम्स न्यू दिल्ली के बारे में, तो एम्स दिल्ली के अंदर ना कुल पांच कोर्सेज आपके ऑफर किए जाते हैं जी। पहला है तुम्हारा बीएससी बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री, फिर आपके पास BMLT medical technology and imaging technology, फिर BSc course in the dental operating room assistant, और उसके बाद BSc course in the dental hygiene and BSc course in the operation theatre technology. अब देखिए इन दोनों का स्कोप जो है ना ये बहुत ज्यादा है, ये तीनों का स्कोप ओके, सारे जितने भी प्राइवेट कॉलेजेस और गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं उनमें इन तीनों का स्कोप बहुत अधिक होता है जी, ठीक है। अच्छा, फिर एम्स भुवनेश्वर के बारे में अगर हम बात करेंगे तो इसमें कौन कौन सी कोर्सेज आती हैं जी। अब देखो इसमें BSc in medical technology okay MLT आता है जी, फिर एमटीआर आता है मेडिकल टेक्नोलॉजी इन रेडियोग्राफी, फिर बाद में BSc in operation theatre and anaesthesiology technology OT AT courses को अपन कहते हैं। अच्छा, BSc in the medical technology in the radiotherapy okay MTRT and BSc in the perfusion technology, इसका बहुत ज्यादा भी स्कोप है ना इंडिया में आपका बढ़ रहा है। तो ये सारे जो कोर्सेज है ना वो आपके एम्स भुवनेश्वर के अंदर आती है जी। अगर हम बात करेंगे एम्स ऋषिकेश के अंदर, तो एम्स ऋषिकेश में तुम्हारा BSc in anaesthesia technology, ठीक है। उसके बाद यूरोलॉजी टेक्नोलॉजी, है ना, फिर उसके बाद radiotherapy technology, sleep technology, respiratory therapy and medical laboratory technology, ये सारी आपकी एम्स ऋषिकेश के अंदर है। फिर एम्स नागपुर के अंदर ओके मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी और इमरजेंसी मेडिसिन टेक्नीशियन। अब ये कोर्स है ना, बहुत डिमांड इसका बढ़ रहा है, जो भी इमरजेंसी सेंटर्स होती है ना, ट्रॉमा सेंटर, वहां पे इनका उपयोग बहुत ज्यादा होता है जी, ठीक है। अच्छा, फिर एम्स बिलासपुर के अंदर आपका BSc in medical technology, dialysis therapy technology, है ना, जो डायलिसिस में हेल्प करते हैं। फिर BSc medical technology and imaging technology MR MRIT, फिर बीएससी एमएलटी तुम्हारा वही बेसिक मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियंस, ठीक है, ये आपका एम्स बिलासपुर का है। फिर एम्स जोधपुर में आपका परफ्यूजन टेक्नोलॉजी भी है, फिर रेडियोथेरेपी टेक्नोलॉजी भी है, फिर एमएलटी भी है और ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी भी आपका देखने को मिलेगा जी, ठीक है। फिर एम्स भीमनगर में, सॉरी बीबीनगर में क्या देखने को मिलेगा, बीएससी इन एमएलटी, ठीक है, और आपके पास रेडियोलॉजी वाला भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये सारी जो कोर्सेज है ना, और फिर बाद में एम्स रायपुर का भी यहाँ पे लिखा गया है, तो एम्स रायपुर में भी तुमको ये सारी कोर्सेज ऑफर करवाई जाती हैं जी, ठीक है। अच्छा, बेसिकली क्या करते हैं, जो पैरामेडिकल के जितने भी टेक्नीशियंस होते हैं ना, ये डॉक्टर को हेल्प करते हैं, ठीक है, ये होते हैं। अब देखो, तो ये सारी कोर्सेज आपकी aiims paramedical के अंदर आती है। बीएससी नर्सिंग भी आता है, जिसके लिए हम लोग एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे, उसमें बहुत सारी कुछ कुछ चेंजेस रहती हैं, ठीक है। आइए, अब दूसरा सवाल आता है कि सर क्वालिफिकेशन क्या लगता है इस एग्जाम में बैठने के लिए। सबसे पहली बात कि जो आपका क्लास ट्वेल्थ होगा, या तो पीसीएम वाले स्टूडेंट रहो या तुम पीसीबी वाले स्टूडेंट रहो, ठीक है, और इंग्लिश कंपलसरी होना चाहिए। मिनिमम आपको ट्वेल्थ में है फिफ्टी परसेंट जनरल कैटेगरी के अगर आप हो तो पचास परसेंट जनरल आपका रहना ही चाहिए ट्वेल्थ में, और अगर आप किसी कैटेगरी से हो तो आपका फोर्टी फाइव परसेंट होना चाहिए। अब इस एग्जामिनेशन में लड़के और लड़कियां दोनों अप्लाई कर सकती हैं, और सिंगल पैरामेडिकल एग्जाम से आपको ये सारी जो कोर्सेज है ना वो ऑफर करवाई जाती हैं जी, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा गया ना, ये आपका ऑफिशियल वेबसाइट पर भी है, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के पचास परसेंट और एससी एसटी कैटेगरी के लिए आपको पैंतालीस परसेंट ट्वेल्थ में होना ही चाहिए जी, ठीक है। आइए अब तीसरा आ रहा है इसका मोड ऑफ एग्जामिनेशन क्या होता है जी। सो बच्चों इसका जो मोड ऑफ एग्जामिनेशन है ना, ये आपका ऑनलाइन कंडक्ट करवाया जाता है। कैसे ऑनलाइन होता है जी, ऑफलाइन नहीं, ओएमआर बेस्ड नहीं होता है। अच्छा, नब्बे मिनट का ये पेपर होता है, कितना, ये नब्बे डेढ़ घंटे का आपका पेपर होगा, और ये इंग्लिश और हिंदी में कंडक्ट करवाया जाता है। यहां पर देखो पीसीएम वालों के लिए सिर्फ मैथ्स देना पड़ेगा, बायोलॉजी नहीं देना पड़ेगा, और पीसीबी वालों को सिर्फ बायोलॉजी देना पड़ेगा। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीस तीस क्वेश्चंस होते हैं, टोटल नब्बे सवाल होता है आपके पास, टोटल नाइंटी क्वेश्चंस है, नाइंटी मिनट्स में आपको करना है जी। और सिलेबस क्या है मुन्ना, तो एनसीईआरटी, कंप्लीटली एनसीईआरटी। इसका कट ऑफ कितना निकलता है जी, अगर मैं तुमको बताऊं ना तो नब्बे में से अगर आपका नंबर समझो कि साठ सत्तर मार्क्स आ रहा है ना, तो समझो कि तुमको एम्स दिल्ली जैसे कॉलेजेस में ना आराम से कोर्सेज कोई ना कोई मिल जाएगा। तो इसका कट ऑफ जो रेंज है ना, क्योंकि ज्यादा कंपटीशन इसमें अभी नहीं है, है ना, ये सेकेंडरी लोग का प्रायोरिटी रहता है। बहुत से बच्चे aiims paramedical में एडमिशन तो ले लेते हैं और बाद में नीट की तैयारी करते हैं, और नीट के बाद वो लोग स्विच कर जाते हैं फटाक से, ठीक है। एक ये आपको देखने को मिलता है जी। अच्छा, एग्जामिनेशन फीस के बारे में अगर हम बात करेंगे तो अनरिजर्व के लिए हमारे पास कितना होता है जी, 2000 आपका एप्लीकेशन फीस है सिर्फ रजिस्टर करने के लिए। और ओबीसी, एससी और एसटी, ओबीसी के लिए भी 2000 है, एससी और एसटी के लिए 1600, 1600 और ईडब्ल्यूएस के लिए भी 1600 आपका होता है जी। देखिए अगर आप देखेंगे तो, और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो पीडब्ल्यूडी वालों के लिए नील, एक रुपया भी आपको नहीं देना है पीडब्ल्यूडी वालों को जी, ठीक है। ये हो गया एग्जामिनेशन फीस को लेकर जी। अब ये फॉर्म डेट सर कब निकलने वाला है, देखिए तो फरवरी 24 से लेकर अप्रैल 24 के बीच में आपका फॉर्म निकलेगा, आपको फॉर्म भरना है। और जब आपका एग्जामिनेशन होगा ना वो जुलाई में होगा, और जुलाई में ही आपका रिजल्ट भी आपका आउट हो जाएगा जी, ठीक है। तो आपका फरवरी से लेकर मार्च अप्रैल के बीच में फॉर्म निकलता है, आपको फॉर्म भरना है और आपका जुलाई में एग्जाम होगा और जुलाई में ही आपका रिजल्ट आ जाएगा। और नीट का एग्जाम कब होता है जी बच्चों, आपका सेम जो है मई में होता है, ठीक है। आइए जी, अब मैं तुमको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस दिखाता हूं, तुम ना हंसोगे देख के जी। ये सवाल पूछा गया पैरामेडिकल के पेपर में। सवाल ये आया हुआ था कि ECG is a measure of, ECG से हम लोग क्या मेजर करते हैं, हार्ट की अलग अलग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को अपन मेजर करते हैं, तो बीस का आंसर हो जाएगा जी। विट्रस ह्यूमर तुम्हारे पास क्या होता है जी, ये एक म्यूकस का कनेक्टिव टिश्यू एक लेयर होता है क्या, बढ़िया। In respiration largest amount of energy is produced in, सबसे ज्यादा एनर्जी तुम्हारे पास in respiration largest amount of energy is produced in, सबसे अधिक एनर्जी किधर बनता है, क्रेब्स साइकिल में बनता है आपका, आप सभी लोग जानते हो जी। मतलब अब ये एक सवाल एनिमल किंगडम का है, torpedo is commonly known as, इसको अपन इलेक्ट्रिक रेस कहते हैं क्या जी, है ना, करंट ये आपका निकालता है जी। तो ऐसे क्वेश्चंस आपको आते हैं, ज्यादा साइंटिस्ट नहीं बनना है इसमें। एनसीईआरटी जो नीट वाला बच्चा है ना वो इस एग्जाम को बहुत आराम से क्रैक कर लेगा, जिसका बेसिक, जिसका एनसीईआरटी सब अगर क्लियर रहेगा तो। ओके, ये सारे जो प्रीवियस ईयर पेपर है ना ये भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा, आप लोग जाकर डाउनलोड करके देख लेना। ओके, अच्छा, फिर अभी हम बात करेंगे सर सीट को लेकर। अब यहाँ पे सीट को लेकर थोड़ा सा आप डर जाओगे, लेकिन डरना नहीं है क्योंकि नीट वाले बच्चे तो इसको आराम से निकाल सकते हैं। यहाँ पे जो टोटल सीट्स है ना मेरे प्यारे वालों को, वो आपका 265 सीट्स है टोटल, और जनरल वालों के लिए सिर्फ 127 है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना तो यूआर कैटेगरी के लिए आपके पास 127 है, और ओबीसी के लिए अगर आप देखोगे तो कितना है हमारे पास 68 सीट है। ओके, एससी के लिए हमारे पास 35 है, एसटी के लिए 13 है यहाँ पे अगर बड़े गौर से देखोगे, और ईडब्ल्यूएस के लिए तुम्हारे पास 22 और पीडब्ल्यूडी के लिए तुम्हारे पास 7 सीट्स यहाँ पे अवेलेबल है। अब इसमें 100-100 सीट्स नहीं होते हैं, है ना, तो ऑल ओवर कंट्री में कुल मिला के आपके 265 सीट्स हैं और सबसे अधिक आपका जनरल कैटेगरी में 127 सीट्स रखा गया है जी। देखो अगर तुम बड़े गौर से देखोगे तो बीएससी ऑफ ऑप्टोमेट्री है ना, दिल्ली में जनरल वालों के लिए कुल 10 सीट्स हैं, पूरा बीएससी इन ऑप्टोमेट्री के लिए 24 सीट्स आपके एम्स दिल्ली में है। ओके, एम्स दिल्ली के बारे में यहाँ पे बोला गया है। फिर बाद में एमआरआईटी के लिए 11 सीट्स है एम्स दिल्ली के अंदर। फिर डेंटल ऑपरेटिंग रूम असिस्टेंट के लिए 2 ही सीट्स हैं।
ओके, दो ही सीट्स है। आगे बढ़ो, डेंटल हाइजीन के लिए दो ही सीट्स हैं जी, ठीक है। फिर ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी के लिए बहुत अधिक सीट्स है मुन्ना, आपके 20 सीट्स यहाँ पे अवेलेबल है, क्योंकि इसका डिमांड बहुत ज्यादा है ना उसके लिए, ठीक है। वैसे यहाँ पे सारे एम्स का ना मैंने आप लोगों को यहाँ पे लिस्ट दे दिया है, मेरे टेलीग्राम पर है ना, मैं इसको प्रोवाइड करवा दूंगा, तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लेना जी। देखो बिलासपुर का भी यहाँ पे दिया है, भुवनेश्वर का भी दिया है, जोधपुर का दिया है, ऋषिकेश का दिया है, बीबीनगर का दिया है, रायपुर का भी आपको दिया गया है जी, ठीक है। तो ये आपके पास सारे के सारे जो है, ओके, ये सारे सीट्स है। तो टोटल सीट्स हमारे पास कुल कितने हैं जी? टोटल अगर मैं यहाँ पे लिख लूं तो, तो टोटल सीट्स हमारे पास 265, कितने? 265 हमारे पास टोटल सीट्स यहाँ पे अवेलेबल करवाई गई हैं, ठीक है। I hope कि इतना समझ में आता रहे। अच्छा, अब ड्यूरेशन क्या है कोर्सेज का जी? अगर आप देखोगे तो बैचलर ऑफ ऑप्टोमेट्री के लिए आपको 3 साल प्लस 1 ईयर का कंपलसरी इंटर्नशिप करना ही पड़ेगा, ठीक है। फिर तुम्हारा एमआरआईटी के लिए भी 3 साल और 1 साल का आपको इंटर्नशिप करना ही पड़ेगा, मतलब 4 साल का ही आपका कोर्स होगा जी। फिर आपके पास यहां पर अगर आप देखो तो सारे कोर्सेज का ना आपको यहाँ पे दिया गया है। अब ये तुम्हारे कॉलेज वाइज दिया गया है कि जैसे एम्स दिल्ली में आपको 4 साल लग ही रहा है, है ना, और वहीं पे अगर आप देखोगे तो एम्स भुवनेश्वर में एमएलटी का जो है वो सिर्फ 3 साल का, यहाँ पे आपको इंटर्नशिप करने की कोई जरूरत नहीं है जी, ठीक है। फिर आप देखेंगे तो बीएससी नर्सिंग में तो इंटर्नशिप की जरूरत होती है, ये 4 साल का आपका कोर्स है जी, ठीक है। तो because paramedical से आपका बीएससी नर्सिंग में भी एडमिशन दिलवाया जाता है, है ना, तो बीएससी नर्सिंग के ऊपर अपन अलग से बात करेंगे जी। और ये एम्स ऋषिकेश का कोर्स ड्यूरेशन है, अगर हम मोटा मोटी कोर्स ड्यूरेशन बात करेंगे तो 3 साल का होता है जो पढ़ना है आपको, और 1 साल आपको कंपलसरी इंटर्नशिप आपका होता है जी, ठीक है। ये सारे एम्स का जो तुम्हारे पास क्या है, जो कोर्स ड्यूरेशन है ना, ये भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा, because हम लोगों ने कोर्सेज जान लिया है ना, मोटा मोटी 3 साल आपको पढ़ना है और 1 साल आपको कंपलसरी इंटर्नशिप करना है जी। सारे कोर्सेज में आपको देखने को मिलता है ये चीज, ओके। अच्छा, अब कॉलेज फीस के बारे में हम लोग बात करते हैं तो, तो अगर आप देखोगे तो ऑप्टोमेट्री के लिए मात्र तीन साल फीस, तीन सौ रुपए फीस है। कितना? 300, ज्यादा फीस नहीं है यहाँ पे, 300, 300, 300, 300, 400, ठीक है। अब बीएससी नर्सिंग के बारे में अपन बाद में अलग से बात करेंगे जी, ठीक है। तो ये सारे आपके फीसेज होती हैं जी। आपको बस मेस का पैसा अलग से देना है और आपको हॉस्टल मिलता है एम्स का, और आपको एम्सोनियन की तरह ही ट्रीट किया जाएगा। जब आप फेयरवेल अगर आपका होगा ना, जब आप पास करके निकलते हो तो आप एम्स के ही कहलाओगे कि भाई आप एम्स से ही पास आउट हो, ठीक है। तो आपको यहाँ पे हॉस्टल का आपको एक रेंट देना होता है और आपका यहाँ पे कॉलेज फीस 300 से 600 के बीच में आपका लाई करता है जी, ठीक है। ये सब ऑफिशियल डेटा है, ओके। चलो जी, अब हम बात करेंगे सर स्टाइपेंड और सैलरी को लेकर। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, बच्चे यहीं पर है ना घबराते कितना मिलेगा। देखो अगर हम बात करेंगे नर्सिंग के बारे में, हम बात नहीं करेंगे स्टाइपेंड के बारे में। अगर हम बात करेंगे तो नर्सिंग के बारे में हम अलग से बात करेंगे। ऑप्टोमेट्री वालों को ना 500 रुपए स्टाइपेंड मिलता है हर हर महीने का, ओके। आप पढ़ रहे हो उसके लिए आपको स्टाइपेंड मिल रहा है, ठीक है। और जब आप पास करके इंटर्नशिप में जाओगे ना तो 13,940 जो है ना पर मंथ आपको मिलता है जी, ओके, फोर्थ ईयर वालों को।
पर मंथ आपको ये मिलता है, ठीक है, तेरह हजार नौ सौ चालीस इंटर्नशिप, ठीक है। और एमबीबीएस वालों को लगभग लगभग वही पैंतीस चालीस मिलता है, ठीक है। आ जाओ, फिर एमआरटी वालों को पांच सौ रुपया पर मंथ स्टाइपेंड मिलता है क्योंकि इनको इंटर्नशिप नहीं करना होता है जी। फिर डेंटल ऑपरेटिंग वालों को स्टाइपेंड जो है वो इंटर्नशिप के दौरान दिया जाता है, है ना, स्टाइपेंड इंटर्नशिप के दौरान, ओके, एक दस हजार दो सौ पचास रुपए, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पे सारा का सारा आपको दिया गया। अच्छा, कोई भी अगर फॉरेन अगर नेशनल कैंडिडेट है ना तो उसको स्टाइपेंड नहीं मिलता, ये आप लोग ध्यान रखेंगे जी, ठीक है। तो ये अच्छा, फिर दूसरा सवाल ये आता है कि सर इसका स्कोप क्या है, है ना। तो ऐसे बहुत सारी, जैसे कि एम्स ने रिक्रूट करती है कभी कभी जो बच्चे परफ्यूजन टेक्नोलॉजी कर लिए हैं या ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियंस हैं, तो वो एम्स में उनको नौकरी भी मिल जाता है। और मैं एक ऑफिशियल मोटा मोटी चेक कर रहा था कि सैलरी कितना मिलता है, तो सत्तर हजार से लेकर नब्बे हजार सैलरी मिलता है। तो मैं तो सैलरी के ऊपर बात ही नहीं कर रहा हूं, तो मैं बच्चों को गाइड इसके लिए कर रहा हूं ना कि एग्जाम क्यों देना चाहिए आपको। देखो, जो बच्चे तीन या चार साल ड्रॉप ले लिए, घर में बहुत डिप्रेशन में चले गए है ना, उनके घर वाले सब ताने दे रहे हैं उनको, तुम्हारा तो भाई तुमको सब आ रहा है, तुम्हारे को कंपटीशन की वजह से तुम लोग यहाँ पे क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हो। तुम ये एग्जाम दो, तीन साल का कोर्स है यार, नहीं करो, मैं तो ये कह, ये नहीं कह रहा हूं कि पूरा करो, तुम एक बार एडमिशन ले लो यार, और वहां पे ना तुम नीट की तैयारी करो, ठीक है, फिर तुम स्विच भी कर सकते हो ना यार, कि तुम्हारा इसमें भलाई हो जाएगा, ठीक है, उसके लिए कि तुम्हारा जो मेंटल प्रेशर है ना वो आपका रिड्यूस होगा। ओके, चलो जी। और एक गुड न्यूज ये है ना मेरे प्यारे बालों को, जितना भी 75 हार्ड डिजिट चैलेंज के जितना भी आपके क्लासेस थे वो हमने Unacademy के फ्री स्पेशल क्लास पे शिफ्ट कर दिया है, जरूर से आप लोग एनरोल कर लीजिएगा। आज हम लोगों ने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन खत्म कर लिया है, कल हम लोग ह्यूमन रिप्रोडक्शन करने वाले हैं प्रैक्टिस जी, सुबह दस बजे डेली क्लास होती है जी, ठीक है। तो अगर तैयार हो गए तो कमेंट सेक्शन में हैशटैग तैयार जरूर से लिख दीजिएगा। अच्छा, स्पेशल क्लास पे तुम्हारी फेस्टिवल वीक शुरू हो रही है चार तारीख से छह तारीख तक, और स्पेशल क्लास की खासियत क्या होती है कि आपको पोल मिलता है, आप टीचर से इंटरेक्ट कर सकते हो और अपने डाउट्स क्लियर करवा के ले सकते हो। अच्छा, अगर आपको कोई पेड बैच लेना है as per the new NTA का जो सिलेबस है, एनएमसी का सिलेबस अगर आपको पढ़ना है तो आप जरूर से ना फास्ट ट्रैक बैच कोर्स के अंदर आप एनरोल कर सकते हैं, और इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपको इसमें पढ़ा रहे हैं। And do use the code biology live. Okay, I hope कि तुम लोग को ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आ गया। इसके बाद भी अगर कोई डाउट रहेगा do let us know in the comment section, मैं तुम्हारे सारे क्वेश्चन का ना कमेंट में ही आंसर कर दूंगा। मिलते हैं अपन अगले वीडियोस में, अभी के लिए बस इतना ही गाइस, थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय।